snb bank के अपने अकाउंट से international bank account में पैसा कैसे ट्रांसफ़र करें, पैसा ट्रांसफ़र करने के बाद पैसे को ट्रैक कैसे करें, यानी पैसा भेजने के बाद पैसे को कैसे पता करें कि अकाउंट में पैसा पहुंचा कि नहीं पहुंचा, आप आसानी से पता कर सकते हैं, यानी आप ट्रैक कर सकते हैं ट्रांसफ़र को। और जैसे अगर आपका अकाउंट snb bank में या फिर आपका अकाउंट snb quickpay में है तो आप snb quick pay application को यूज कर सकते हैं। और अगर आपका अकाउंट snb quick pay में है तो आप SNB mobile application को भी यूज कर सकते हैं। ये दोनों एक ही बैंक है, snbbank की छोटी ब्रांच है snb quick pay। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन के बेल आइकन पे इसी तरह क्लिक करके ऑल पे भी इसी तरह क्लिक कर लीजिए। और अगर आप इस video को फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप snb quick pay application को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर ट्रांसफर्स पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर quickpay पे क्लिक कर देंगे। quickpay पे क्लिक करने के बाद अपने अकाउंट में आप जितनी भी international bank account की या कैश पिकअप नाम की beneficiary ऐड किए होंगे, सारी beneficiary यहाँ पर शो होगी। आप देख सकते हैं। अगर आप snbbank के quickpay में international bank account की beneficiary ऐड करना चाहते हैं तो कैसे ऐड करें, इस video के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको video की लिंक मिल जाएगी। अब आप यहां से जिस beneficiary पर पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उस beneficiary के ऊपर क्लिक कर देंगे। Beneficiary के ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहां पर क्लिक कर देंगे इसी तरह। इसके बाद आप इसको एस आर पे ही रहने देंगे। इसके बाद अमाउंट में आप कितना रियाल ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उतना रियाल इंटर कर देंगे। और आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, आप कम से कम 175 रियाल ट्रांसफ़र कर सकते हैं, फीस इसमें इंक्लूड नहीं रहेगी। 175 रियाल में यानी 175 रियाल में ट्रांसफ़र की फ़ीस शामिल नहीं रहेगी। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, आप जितना रियाल ट्रांसफ़र कर रहे हैं अगर आप इस रियाल में से फ़ीस कटवाना चाहते हैं तो यहाँ पर ये जो टिक लगी है इसको आप अनटिक कर देंगे। और जैसे यहाँ पर आप जितना रियाल इंटर किए इस रियाल में से आप फीस नहीं देना चाहते हैं, आप अलग से फीस देना चाहते हैं तो एड के बाएं तरफ जो टिक लगा इसको ऐसे लगा रहने देंगे। इसके बाद पर्पज ऑफ ट्रांसफ़र में अगर आप अपनी फैमिली में से किसी के भी अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं या फिर आप अपने दोस्त के अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं या फिर अपने रिश्तेदार या फिर आप किसी के भी अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आप यहां से ट्रांसफ़र टू फैमिली और फ्रेंड्स के बाएं तरफ इसको टिक लगा देंगे, यानी आप यहां से ट्रांसफ़र टू फैमिली और फ्रेंड्स हैं। और जैसे अगर आप अपने ही अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आप यहाँ से my account in other bank है।
इसके बाद नीचे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आप थोड़ा सा वेट कर लेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आपको एंटर करना होगा और आप यहाँ पर टोटल अमाउंट के दाहिने तरफ आपके अकाउंट से टोटल कितना रियाल कटेगा यहाँ पर शो होगा और यहाँ पर आप जितना रियाल ट्रांसफ़र कर रहे हैं उस रियाल का टोटल कितना बनेगा, जिस कंट्री में आप पैसे को ट्रांसफ़र कर रहे हैं उस कंट्री की करेंसी में यहाँ पर शो होगा। इसके बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद जो आपके मोबाइल नंबर पर कोड आया है सेम उसी कोड को आप इंटर कर देंगे। कोड एंटर करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं your transaction has been successfully executed है, पैसा ट्रांसफ़र हो गया है। और अगर आप इस रिसीप्ट को किसी के पास भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इस तीर के आइकन पे क्लिक करके भेज सकते हैं पीडीएफ फाइल में, व्हाट्सएप, ईमो और जीमेल के ज़रिए। इसके बाद नीचे फिनिश पे क्लिक कर देंगे और आपके मोबाइल नंबर पर आपको इस तरह का एक मैसेज में मिल जाएगा ट्रांसफ़र का। पैसा तो ट्रांसफ़र हो गया। इसके बाद आप कैसे पता करेंगे कि अकाउंट में पैसा पहुंचा कि नहीं पहुंचा, यानी आप ट्रैक कैसे करेंगे कि अकाउंट में पैसा पहुंचा कि नहीं पहुंचा। आप सिंपली यहां पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप यहां पर क्लिक करके फिर वापस आएंगे। इसी तरह वापस आने के बाद नीचे यहाँ पर क्विक पे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप जो भी पैसा ट्रांसफ़र किए होंगे सबसे ऊपर यहाँ पर शो होगा। इसके बाद इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद सबसे नीचे स्टेटस के नीचे देख सकते हैं डिलीवर्ड टू बैंक है, यानी अकाउंट में पैसा पहुंच गया है। अगर आपका यहां पर इस तरह शो हो रहा है स्टेटस के नीचे तो आपका पैसा अकाउंट में पहुंच गया है। जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं जिस अकाउंट में मैं पैसा को ट्रांसफ़र किया हूं उस अकाउंट में पैसे पहुंच गए हैं। आप देख सकते हैं पैसा ट्रांसफ़र करने के बाद एक घंटे के अंदर में, और मैं आपको बता दूं पैसा ट्रांसफ़र करने के बाद 10 मिनट से लेकर 24 घंटे के अंदर में पैसा अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है, यानी अकाउंट में पैसा पहुंच जाता है।